हाँ यार, कैसे हो सबके सब? तो कल ही आप लोगों का डेट आ चुका है JEE Mains का और इतिहास में सबसे लंबा गैप दिया गया है थर्ड अटैम्प्ट और फोर्थ अटैम्प्ट के बीच में कल। जी सही सुन रहे हो, बहुत लंबा गैप मिला है, एक दिन का गैप मिला है third JEE main third attempt और जेईई मेन फोर्थ अटैम्प्ट के बीच में, ठीक है। और यार कल से काफ़ी मैसेजेस आने लग गए थे कि भैया अब क्या करना है, पंद्रह दिन गिनती के पंद्रह दिन दिए हैं इन लोगों ने, तो कुछ स्ट्रेटजी वगैरह बता दीजिए। तो यार कल पूरे दिन पूरे क्लास के अंदर यही सब चीज़ें चल रही थी, तो मैंने सोचा चलो आज स्ट्रेटजी की वीडियो निकालते हैं। तो मैं तकरीबन थर्टी फाइव चैप्टर्स आपको लोगों को बताने वाला हूँ, जो ईजी भी है, स्कोरिंग भी है, जो कि आप इन फिफ्टीन डेज़ के अंदर जल्दी से जल्दी कवर कर सके और ज़्यादा से ज़्यादा अपने स्कोर को बूस्ट कर सके, ठीक है। तो बिना देरी मैं आपको ये सारी चीज़ें बताने जा रहा हूँ, और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल College Option को सब्सक्राइब नहीं किया कर लेना, ठीक है। जो नए हैं उनके लिए मैं बता रहा हूँ, इस पर बहुत सारी अच्छी अच्छी चीज़ें आती है, कॉलेज रिव्यू भी आते रहते हैं, JEE main strategy, bit set strategy, सब कुछ मिलता है, ठीक है। तो सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। तो यार आगे बढ़ूँ उससे पहले मैं बता दूँ कि इसके अंदर मैंने ना ईजी टॉपिक्स भी रखे हैं और साथ ही साथ थोड़े से टिपिकल टॉपिक भी रखे हैं जो मीडियम लेवल के, यानी कुछ बच्चों का, यानी दो तरीके से बताऊँगा, वो जिनको बिल्कुल नहीं आती है फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स, और जिनको थोड़ी बहुत आती है उनके लिए थोड़े से दो चार चैप्टर और इंक्लूड कर दिए हैं इन फिफ्टीन डेज़ के अंदर जो उनको रिवाइज करना है। उससे ज़्यादा भी वो पढ़ सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा मैंने आ, कर दिया है इंक्रीज उसके अंदर, ठीक है। तो सबसे तो सबसे पहले फिजिक्स की बात करते हैं। तो फिजिक्स के सबसे पहले इजी टॉपिक्स है यहाँ पे आपके लिखे हुए, ठीक है। तो unit and dimensions and errors, देखो यार जब डायमेंशन और एरर की बात करता हूँ तो सबसे ज़्यादा ना एरर्स के क्वेश्चन आते हैं, तो उसको ढंग से कर लेना, ठीक है। ग्रेविटेशन कर लेना, काइनेमेटिक्स, ठीक है। मॉडर्न फिजिक्स के अंदर मैंने यहाँ पे सेमीकंडक्टर को भी इंक्लूड किया है, ईजी सा टॉपिक है, ठीक है, और कम से कम आपको तीन क्वेश्चन तो देगा ही देगा, ठीक है। एसएचएन एंड वेव से कर लेना, ठीक है। और करंट इलेक्ट्रिसिटी जो है वो दो क्वेश्चन देता है, तो इसको छोड़ने की कोशिश भी मत करना। और डेज की बात करूँ कितने डेज अलॉट करने चाहिए, तो यार यूनिट एंड डायमेंशन एक दिन में निपटा सकते हो, अच्छा तो निपटा आधे दिन में सकते हो। और ग्रेविटेशन और काइनेमेटिक्स इन दोनों को अगर मैं मिक्स कर दूँ, ठीक है, तो ये तीन दिन के अंदर आप इसको आराम से कर लीजिएगा, यानी टोटल ये जो तीन प्लस एक ये चार दिन के अंदर हो जाएगा। मॉडर्न फिजिक्स जो है वो तीन दिन के अंदर कर सकते हो, ठीक है। एसएचओ एंड वेव्स की अगर मैं बात करूँ तो यार एसएचओ एंड वेव्स एक दिन में निपट सकता है आप लोगों का। करंट इलेक्ट्रिसिटी, करंट इलेक्ट्रिसिटी के लिए आपको दो दिन मिनिमम देने चाहिए, ठीक है। और जिनको थोड़ी सी फिजिक्स आती है, जिनको नहीं भी आती है ना, वो भी इसको करेंगे, ठीक है। थर्मोडायनेमिक्स तो सब लोग करेंगे, ठीक है। थर्मोडायनेमिक्स में क्यों बोल रहा हूँ सब लोग करेंगे, क्योंकि यार ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। थ्योरेटिकल पोर्शन भी करोगे, ऐसा नहीं कि यार थ्योरेटिकल पोर्शन हम छोड़ देंगे, वो नहीं छोड़ना, उसे भी करना है थ्योरेटिकल पोर्शन को, क्योंकि वो भी पूछा जाता है काफ़ी, ठीक है। जैसे लास्ट टाइम पूछ दिया गया था, है ना, तो फरवरी और मार्च का पेपर आप लोगों ने देखा था, तो छोड़ना कुछ नहीं है। इसमें काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस भी मैंने ऐड कर रखा है इसी के अंदर, तो इसके लिए तीन दिन के आसपास का टाइम दोगे। मैग्नेटिज्म के लिए कम से कम तीन दो, तीन मैग्नेटिज्म और E M and A C दोनों को मिला के तीन दिन दोगे, ठीक है। और ये तो आपके हो गए टोटल यहाँ पे नौ चैप्टर्स नौ टॉपिक्स जो कि फिजिक्स के आपको करने हैं, ठीक है। ये फिजिक्स का था। अब मैं केमिस्ट्री की बात कर रहा हूँ। केमिस्ट्री के लिए एक सरप्राइज़ भी है छोटा सा, क्योंकि मैं खुद 15 डे क्रैश कोर्स लॉन्च कर रहा हूँ, जिसके अंदर आप लोगों का 80% सिलेबस मैं कोशिश करूँगा जल्द से जल्द निपटा देने के लिए केमिस्ट्री के अंदर, और वो सारी फ्री लाइव क्लासेस होंगी, ठीक है। फ्री लाइव क्लासेस होंगी। टाइमिंग क्या है वो अभी आपको थोड़ी देर में बता दूंगा, ठीक है। तो टॉपिक्स सबसे पहले हम ईजी टॉपिक्स के ऊपर बात कर लेते हैं, ठीक है। तो ईजी टॉपिक्स में कौन कौन से, तो इसको देखो, पहला है पीरियोडिक प्रॉपर्टीज़, ठीक है। तो पीरियोडिक प्रॉपर्टीज़ आपको पढ़ना है और सबके लिए दिन जो है वो एक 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 दिन अलॉट कर लेना, क्योंकि सिर्फ मैंने इसमें 15-16 ही चैप्टर्स लिखे हैं। तो जिनको बिल्कुल नहीं आती है वो लोग periodic properties, atomic structure, metallurgy, polymer, chemistry in everyday life और बायोमोलिक्यूल्स पढ़ेंगे। ये ईजी और स्कोरिंग टॉपिक्स की बात कर रहा हूँ मैं अभी, ठीक है। It states, states of matter, इसको जरूर कर लेंगे। D and F block, D and F block से क्वेश्चन आते हैं, इसे जरूर कर लेना। अच्छा, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड को, से को भी आपको करना चाहिए, लेकिन अगर कोई कोऑर्डिनेशन कंपाउंड जिससे नहीं हो पा रहा है वो डी एंड एफ ब्लॉक को जरूर करेगा। सरफेस केमिस्ट्री, ठीक है। S block, chemical bonding, chemical bonding जरूर कर लेना यार, ठीक है। एक क्वेश्चन आता है यहाँ से, ठीक है, और किस्मत अच्छी रही तो दो भी आ जाएंगे, उसमें तो एक आता है। और थर्मोडायनेमिक्स, ठीक है, तो ये आपको पढ़ना ही पढ़ना है, ठीक है, और सब में एक एक दिन अलॉटेड है, ओके। अब जो थोड़ा सा जिनको केमिस्ट्री आती है, ठीक है, तो वो यार वो ऑर्गेनिक की तरफ बढ़ सकते हैं, जीओसी कर सकते हो, हाइड्रोकार्बन, हैलो एल्केन एंड हैलोरिन्स। अगर ऑर्गेनिक पूरी नहीं आती तो तीन चैप्टर तो जरूर करोगे, और कोशिश करना है अल्कोहल को भी करने की। अल्कोहल को अगर कर लोगे तो एक थोड़ा सा स्ट्रेंथन हो जाओगे, ठीक है। और पी ब्लॉक में ना ग्रुप 15 से 18 तक है, not group 15 and 18, that is group 15 to 18, ठीक है। और ये मैं रट्टा मार सेशन में करवाऊंगा। रट्टा मार सेशन क्या होता है वो मैं अभी बता देता हूँ। तो तुम लोगों के लिए यार फ्री लाइव क्लासेस ला रहा हूँ मैं, तो ये देख लो फ्री लाइव क्लासेस का क्या सीन है। तो ये आज से स्टार्ट है, ठीक है, रात के 8 बजे नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा ग्रुप का, ठीक है। तो जाके वहाँ से आ, उस ग्रुप को ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे सारे के सारे ये सब चीज़ें मैं भेजता रहता हूँ, ठीक है। तो रट्टा मार सेशन मेटलर्जी का, अच्छा ये रट्टा मार सेशन क्या भैया रट्टा करवाओगे, यानी आप रट्टा को प्रमोट करो? नहीं यार, मैं रट्टा को प्रमोट नहीं कर रहा। एक्चुअली क्या है, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के अंदर क्या होता है, ये समय है तुम लोग को याद करने का, ठीक है, कि चीज़ें रिटेन रहनी चाहिए दिमाग के अंदर। तो रट्टा मार सेशन के अंदर सिर्फ याद करवाने का काम होता है कि आप सिर्फ याद करें, ठीक है। बिट सेट का एक सीरीज चल रही थी, तो बिट सेट एम सी क्यू 10 बजे को होगी और 11:15 पे शॉर्ट ट्रिक इनऑर्गेनिक का होगा, जो कि स्टार्टिंग के 30-35 मिनट होंगे और उसके बाद 15-20 मिनट हम लोग जेई का डिस्कशन करेंगे रात के 11:15 पे। फिर सुबह 11 बजे 8 तारीख को, यानी 8 जुलाई को आपका क्या कहते हैं पीरियोडिक प्रॉपर्टीज़ के ऊपर रट्टा मार सेशन है। फिर एमसीक्यू है पीरियोडिक प्लस सॉल्यूशन चैप्टर जो है उसके ऊपर, फिर जीओसी का एमसीक्यू है, ठीक है। और 11:15 पर यहाँ पे खाली है, ठीक है, यानी वहाँ पे कोई क्लास नहीं है। रट्टा मार सेशन 11 बजे सुबह एस ब्लॉक का है, एमसीक्यू रिवीजन थर्मोडायनेमिक्स का, ये 10 बजे कोई क्लास नहीं होगी। फिर ये नौ का है कि जियो जियो से फाइनल। इसी तरीके से सारा कुछ मैंने अभी बना के दे रखा है थर्टीन तक या तेरह तारीख तक मेरा अगला जो शेड्यूल है पूरे एक वीक का वो है, ठीक है। तो आप लोग आराम से आके क्लास को ज्वाइन कर सकते हो और इसके अंदर ग्रुप फिफ्टीन यानी पी ब्लॉक एस ब्लॉक आप लोग याद कर सकते हो साथ ही साथ, ठीक है, जो कि आपके एक हफ्ते के अंदर सारे निपट जाएंगे काफ़ी चीज़ें, ठीक है। तो यार आगे बढ़ते हैं, आगे मैथ्स पे आते हैं। मैथ्स में आऊँ उससे पहले यार एक चीज़ जो काफ़ी डाउट रहता है सबका कि भैया आप हम लोगों को ये बता दीजिए कि कहाँ से हमें पढ़ना है, यानी अभी कौन कौन सी बुक मैं फॉलो करूँ। तो यार देखो दस बुक फॉलो करने की ज़रूरत नहीं है, अपना प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के लगाओ, ठीक है, और सिर्फ और सिर्फ अपने जो कॉन्सेप्ट है उसको रिवाइज करने की कोशिश करो। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन या जो बुक से तुम ऑलरेडी पढ़ते थे उसी बुक को करना है। मॉक टेस्ट हम रोज़ एक देना है और चिंता मत करो मैंने मॉक का भी इंतजाम कर दिया है, ठीक है। तो ये देख ही रहे हो जेई फुल मॉक, ठीक है, जो तेरह से स्टार्ट कर दूंगा मैं तुम्हारा तेरह जुलाई से, फिर रेगुलर चलेगा अल्टरनेटिव डेज पे एक मॉक तुम्हारा इसका केमिस्ट्री का, तो मॉक देना है, ठीक है, चाहे जैसा भी आ रहे हो मार्क्स लेकिन देना ज़रूर है। अब मैथ्स की बात करूँ तो वेक्टर इन थ्री डी ज़रूर करना है, ठीक है। मैथमेटिकल रीजनिंग से एक क्वेश्चन आता है तो इसको ज़रूर करके जाना है। वेक्टर इन थ्री डी से आपके दो क्वेश्चन, दो तीन क्वेश्चन मिलने के चांसेस होते हैं, कुछ शिफ्ट में तो इस बार काफ़ी ज़्यादा आ गए थे। सीक्वेंस एंड सीरीज से दो क्वेश्चन हमेशा आते हैं तो इसको ज़रूर कर लीजिएगा। अलजेब्रा के अंदर डिफरेंशियल इक्वेशन, मैं डिफरेंशियल इक्वेशन की बात कर रहा हूँ, डिफरेंशिएशन की बात नहीं कर रहा हूँ, तो डिफरेंशियल इक्वेशन ज़रूर करिएगा, ईजी सा टॉपिक है, ज़्यादा टफ नहीं है। मैट्रिक्स एंड डिटर्मिनेंट है, उसको ज़रूर करिएगा, ठीक है। स्टैटिस्टिक्स, यार एक चीज़ बता दूँ कि जो अभी जो शिफ्ट गया था अपना फरवरी मार्च में, तो स्टैटिस्टिक्स के इतने क्वेश्चन थे नहीं, ठीक है, तो बट इसको पढ़ लेना, ईजी सा टॉपिक अगर आ जाता है तो आप लोगों का ही फ़ायदा है, ठीक है। मुश्किल से दो तीन घंटे लेता है स्टैटिस्टिक्स, तो स्टैटिस्टिक्स और मैथमेटिकल रीजनिंग एक दिन में निपटा सकते हो इन दोनों को मिला के। अगर इन दोनों को मैं अगर बात करूँ, स्टैटिस्टिक्स ये ये और ये, ठीक है, ये आधा दिन इसका ले लो ना, आधा दिन इसका, ठीक है। और वेक्टर इन थ्री डी के अंदर अगर मैं बात करूँ तो वेक्टर इन थ्री डी तुम लोग पूरे एक यानी डेढ़ दिन में इसको भी निपटा सकते हो, one five one point five days के अंदर, वरना दो दिन ले सकते हो उसके अंदर। और करना कहाँ से यार, जितने भी तुम्हारे आई I T JEE के एक मार्क्स, दो मार्क्स, तीन मार्क्स वाले जो क्वेश्चन है उसको कर लेना, और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो है उसे कर लेना, ठीक है। तो ये क्वेश्चन वहाँ से तुम्हें एक पैटर्न फॉलो पता चल जाएगा कि किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और उसी के बेसिस पे वेक्टर इन थ्री डी के क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। और जिनको थोड़ी सी मैथ्स आती है वो लोग अपना स्ट्रेट लाइन ज़रूर पढ़ेंगे, ठीक है। ए ओ डी से क्वेश्चंस काफ़ी आते हैं तो उसको ज़रूर करेंगे, कोई छोड़ेगा नहीं ए ओ डी को। कॉनिक सेक्शन में तुम्हारा सर्कल, एलिप्स, पैराबोला, हाइपरबोला मैंने सबको इंक्लूड कर दिया है, तो कॉनिक सेक्शन करना है और इंटीग्रेशन भी आपको करना है, ठीक है। ये वाला था कि जिनको मैथ्स में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है तो उनके कुछ मार्क्स आ जाए उसके लिए था ये, ठीक है। और ये वो है एक्स्ट्रा और जिनको पढ़ना है, ठीक है। अब इंटीग्रेशन कर रहे हो तो ए ओ आई भी कर लेना, एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रेशन भी, ठीक है। तो ये करना है। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया हो कि अगले पंद्रह दिन में आपको कौन-कौन से टॉपिक्स है जो बिल्कुल छोड़ने नहीं है, आपको करके जाना ही जाना है। तो ये इस वीडियो का यही एक मोटो था कि फिफ्टीन डेज, अगले फिफ्टीन डेज में कैसे करोगे।
अगर तुम्हें स्ट्रैटेजी वाइज पता करना है तो मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखी है फिफ्टीन डेज़ को लेके, अलग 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 सब्जेक्ट्स को लेके, ठीक है। अगर कोई 190 200 को टारगेट कर रहा है तो जाके वो वीडियो देख लेना, उसमें 80 प्लस, 74 प्लस और 60 प्लस मार्क्स तुम्हारा फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स तीनों के लिए अलग अलग है, और मैं उसका नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, तो जाके वो चेक कर लेना वो वीडियो। लेकिन ये अगले फिफ्टीन डेज़ के अंदर ये पैंतीस चैप्टर, ये पैंतीस टॉपिक करके जाओगे, कोई छोड़ेगा नहीं, ठीक है। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, लाइक और शेयर ज़रूर कर देना और सब दोस्तों के बीच में फैला देना, वायरल कर देना, ठीक है। तो चलिए, thank you यार इस वीडियो को देखने के लिए।